शूटर्स को पकड़ने के लिए पुलिस ने चार स्पेशल टीम्स का गठन किया। Begusarai के आसपास के जिलों पटना, समस्तीपुर, नालंदा, लखीसराय और खगड़िया में पुलिस पूरी मुस्तैदी से बदमाशों की तलाश में लगी है। चश्मदीदों का कहना है कि पुलिस की पेट्रोलिंग पार्टी हाईवे पर तैनात थी। पुलिस वालों ने भी अपराधियों को देखा, लेकिन इसके बावजूद पुलिस ने बदमाशों को पकड़ने का कोई प्रयास नहीं किया। दो बाइक पर सवार होकर चार बदमाश 30 किलोमीटर तक फायरिंग करते हुए 40 मिनट तक दंदनाते हुए, गोलियां चलाते हुए सड़क पर तांडव मचाते रहे। इस 30 किलोमीटर के रेंज में पुलिस की सात पेट्रोलिंग टीम मौके पर मौजूद थी, लेकिन किसी ने उन्हें ना रोकने की कोशिश की, ना पकड़ने की कोशिश की, ना संदिग्ध समझकर कोई भी इंटेल इनपुट एक दूसरी टीम के साथ शेयर किया गया। नहीं तो ऐसी घटनाओं में होता यह है कि यदि एक थाने से कोई जानकारी दूसरे थाने तक पहुंचती है तो कम से कम तीसरे थाने तक अपराधी को पकड़ा जा सकता था, लेकिन कोई इनपुट नहीं, कोई आपस में तारतम्य पुलिस में नहीं दिखाई दिया। पुलिस के अधिकारियों ने कहा कि जिस इलाके में फायरिंग हुई वहां 30 किलोमीटर के रास्ते में कई जगह पुलिस मौजूद थी। वायरलेस पर फायरिंग की वारदात की जानकारी भी दी गई थी, लेकिन पुलिस वालों ने लापरवाही बरती। इसलिए नीतीश चंद्र ने, हमारे संवाददाता ने उन पुलिस वालों को भी ढूंढ निकाला जिनके खिलाफ एक्शन हुआ, जिन्हें सस्पेंड किया गया। सुनिए उन्होंने क्या कहा।
मैसेज हमको नहीं मिला सर, हम थाना पर थे, हम थाना पर से जाने के लिए, गश्ती में जाने के लिए हम तैयारी में थे, जब तक गाड़ी नहीं लौटा था।
अच्छा, तो आखिर वायरलेस पर मैसेज आया हुआ, ये आपको जानकारी मिली? वायरलेस पर कोई मैसेज आया?
नहीं, हमको कोई मैसेज नहीं सर मिला, हमको कोई जानकारी नहीं हमको था।
आप तो गाड़ी में थे ही नहीं ना?
जी ना।
तो आपके जो दूसरे पुलिसकर्मी होंगे उन्होंने तो बताया होगा ना कि वायरलेस पर मैसेज कब आया?
ना, ये तो हमारा कोई नहीं बताया था सर, अभी तक कोई नहीं बताए हैं जी।
हम्म। तो फिर आपको सस्पेंड किया गया है, तो आखिर जो बातें कही गई हैं उसमें यह कहा गया है कि गश्ती टीम की गाड़ी तो थी सड़क पर, लेकिन जो इफेक्टिवनेस होना चाहिए था वो नहीं था।
हाँ तो सर हम तो नहीं ना, गश्ती वाला लौटी लौट ही रहे थे, हम तो गए नहीं किए थे, हम तो थाने पर थे, तैयारी थे जाने।
नहीं तो क्या कमी रह गई गश्ती के दौरान? जो भी पुलिसकर्मी गश्ती की गाड़ी में था, क्या कमी हुई उनसे?
अभी तो सर हम नहीं बता सकते हैं, काहे कि हम तो यहाँ थे, हमको तो कोई जानकारी नहीं था।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।